हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप तो रामेश्वरम में ये एक्जॉटिक बर्ड पार्क डोडो आइलेंड के नाम से है तो मैंने सोचा क्यों नहीं है आप देखा जाए कि है क्या क्या एक्जॉटिक बर्ड ऐसे क्या जो हम नहीं देखे तो आईए फ्रेंट्स चलते हैं देखते हैं क्या चीज है यह तो बिल्कुल रोड पर ही है जब आप रामेश में से पाम बाम जाते हैं तो यह आपको लेफ्ट हैंड साइड पे मिल जाएगा तो इस सब चीजे इन्होंने भोली हैं के अंदर देखने के लिए मिले ही तो आईए देखते हैं कि सच में चीजे एक्जॉटिक बर्ड्स हैं भी या नहीं है क्योंकि ऐसा कोई कॉंसेप्ट मैंने मतलब दिल्ली में नहीं देखा था तो मेरे लिए नया है तो यह सब जानवार जॉब देख रहे हैं यह एक्सपेक्टेड है कि हम अंदर देखने के लिए मिलेंगे बाकी देखते हैं क्या है काफी लंबी फैरिस्त है तो आए यह यह यहां पर अंदर है तो यह हमने अंट्री गरी शाद चुएं है यह शर्मी ले चुएं मकडी कच्छवा हान जी बिल्कुल सही और यह देखिए इस तरीके से बर्ड जो है आपके हाथ पर आके बैठ जाएंगे आप बीज लेगा यह यह देखिए चोटे तोते लग रहे हैं देखने में तो बहुत बढ़ी आबाद है इनकी यहां पर चारो तरफ यही दिखाई देते हैं टिकेट है इसका शायद आपसे 100 रुपर लेंगे और इस बढ़ा मज़ा आता है जब यह आपके हाथ पर आके बैठ जाते हैं पक्षी और फिर जो खाना खाते हैं यह देखिए यह मेरे हाथ पर आके बैठ के हैं तो बहुत लोग आते हैं हाँ पर देखने और देखिए और भी लोग आ गए हैं यहां पर काफी सारी नोने आपर वराइटी रखी है बेसिकली देखिए कच्छवा है इसमें यह और तो हता है यह पता नहीं क्या चीज है मुझे इसके बारे मैं नहीं पता है यह बड़ा तोता है जो है इनके हाथ से खा रहा है इनके सिर्फ पर भी बैठ किया है आपर से पूरा कवर्ड है यह बिसिकली ताकि भाग ना पाएं इनको चगा दी गई है अच्छा एक्सपिरियंस है देखने के लिए आप यह देखिए काफी हुमन फ्रेंडली लग रहे हैं बाग ने रहे हैं मुझे देखके यह देखिए कितना खुब्सूरत मुर्ग है यह अब उदर सामने भी कुछ पिंज रहे हैं उनमें भी देखेंगे और देखें यहां पर भी यह पक्षी हैं बहुत ही सुन्दर और बिक लिजर्ड्स जो है वो भी हैं वो भी आपको अगर दिखी तो दिखाऊंगा हां है ना दूप में वह पर आप यह दिखेंगे इनको हम तो चीनी मुर्गी बोलते हैं आप पता नहीं क्या बोलते हैं उगे चीनी मुर्गी बत्तख गाज हांस बोल देते हैं हमें ने बहुत ही खुब्सूरत पक्षी आई है यह पता नहीं क्या इसको मैं भी नहीं जानता कुछ बोर्ड भी नहीं लगा हुआ है यह भी बोई मुर्गी है मुर्गी नुमा चीज है शांदार यह भी बड़ी प्यारी लग रही है मुर्गी और यह देखे जो मैं आपको बोल रहा था आप देख लीज़र धूप सेख रही है बहुत शांदार वह पर यह पक्षियों भी बैठे हुआ है यह देखे यह हरे कलर की है वराइटी देखिये भाई औरेंज ग्रीन खतरनाग तो वह पर हम आगे हैं यहां पर यह हमारे दोस्त बीच खा रहे हैं और यह देखे यह जिगर सांप भी यहां पर है इसको भी रखा गया है मज़े से सो रहा है उसके बाद यह ओस्ट्रिच लास्ट होता है यहां पर तो प्रेंट्स बताइएगा कैसे लगा आपको यह जगा कैसी लगी विडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा तैंक यू तो